आज की वीडियो में हम बात करेंगे YouTube shorts के Ad Revenue के बारे में। तो क्या हाल है दोस्तों? तो फाइनली YouTube shorts पर Ad Revenue शेयरिंग स्टार्ट हो चुका है और जिनका भी चैनल मोनेटाइज्ड है उन लोगों ने अपने shorts पर रेवेन्यू अर्निंग देखना शुरू कर दिया होगा। सच बताऊं तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था पहले YouTube shorts के Ad Revenue शेयरिंग चीज़ के बारे में, क्योंकि फाइनली हम लोग अब shorts की मदद से भी पैसे कमाने वाले थे। लेकिन सच बताऊं तो अब जब फाइनली ये आ चुका है तो शायद मेरा कुछ कहना सेम नहीं होगा जो मैं पहले कहना चाह रहा था, क्योंकि पहले मैं इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, अब वैसा एक्साइटमेंट रहा नहीं है जब मैंने एक्चुअली में उसका अर्निंग देखा है, उसका आरपीएम देखा है। आरपीएम मतलब कि पर थाउजेंड व्यूज़ पर उसके कितने अर्निंग होगी। सच बताऊँ तो मैंने जहाँ तक अपने चैनल पर अर्निंग देखी है वो बिल्कुल मतलब क्लोज टू ज़ीरो है, तो उसका मिलना या ना मिलना बात बराबर है। तो अब यूट्यूब कहने के लिए तो हमें Ad Revenue दे रहा है, लेकिन दे कुछ नहीं रहा है। लेकिन फिर भी मैं ये नहीं कहूँगा कि shorts बनाना बिल्कुल ही बंद कर देना चाहिए। shorts के भी अपने कुछ फ़ायदे हैं और लॉन्ग वीडियोस के अपने कुछ अलग फ़ायदे हैं। अगर आप सिर्फ और सिर्फ Ad Revenue से पैसे कमाना चाहते हैं तो मैं shorts बनाना बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि shorts के जब तक आपके 5 लाख या फिर 1 मिलियन 2 मिलियन हर shorts पर जब तक उतना व्यूज़ नहीं आ रहा है तब तक आपको रेवेन्यू कुछ भी नहीं मिलने वाला है। और लॉन्ग वीडियोस पर अगर आपको 1000, 2000, 5000 भी व्यूज़ आ रहा है तो फिर भी आपका ठीक-ठाक अर्निंग हो जाएगा, क्योंकि अभी भी अगर आप आरपीएम देखें, आरपीएम मतलब कि पर थाउजेंड व्यूज़ पर जितना अर्निंग होता है, तो अगर आप लॉन्ग वीडियोस पर देखेंगे तो फिर भी आपका एक डॉलर के आसपास रहता है, कभी थोड़ा ज़्यादा कभी थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन उसके आसपास रहता है। लेकिन अगर यही चीज़ आप shorts पर देखेंगे तो आप मेरे चैनल पर देखेंगे तो ये बिल्कुल ही ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो समथिंग इस तरह जा रहा है। तो इतने कम अर्निंग का कुछ खास मतलब बनता नहीं है। लेकिन मैं अभी भी ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको shorts बनाना बंद कर देना चाहिए और ना ही मैं shorts बनाना बंद करूँगा, मैं भी shorts क्रिएट करता रहूँगा, क्योंकि इसके अपने कुछ फ़ायदे हैं जहाँ पर आपको इसका फ़ायदा दिखेगा। shorts की मदद से आप अपना चैनल ग्रो कर सकते हैं और लॉन्ग वीडियोस की मदद से आप अर्निंग कर सकते हैं। क्योंकि shorts का रीच बहुत ज़्यादा है तो वो ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा और इससे आपका चैनल जल्दी ग्रो होगा। और चूँकि जब आपकी ऑडियंस आपका shorts देखने लगेगी तो उन्हें आपके लॉन्ग वीडियोस भी रिकमेंड होंगे, तो उस तरह से आप अपनी लॉन्ग वीडियो से अर्निंग कर पाएंगे। तो अगर आप सेम चैनल पर shorts और लॉन्ग वीडियोस दोनों अपलोड कर रहे हैं तो फिर ये चीज़ आपके लिए अच्छा होगा। दूसरा चीज़ ये है कि अगर आपको shorts पर स्पॉन्सरशिप्स मिलने लगे तो फिर वो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि Ad Revenue से तो कोई खास अर्निंग होने वाली है नहीं, लेकिन अगर आपको स्पॉन्सरशिप मिलने लगी shorts पर तो फिर वो बहुत अच्छा चीज़ हो जाएगा। तीसरा है सुपर थैंक्स को लेकर, क्योंकि अब shorts पर भी सुपर थैंक्स आ चुका है, तो अगर आपको सुपर थैंक्स से अर्निंग हो रहा है shorts पर तो फिर वो बहुत अच्छी चीज़ हो जाएगी, उसके थ्रू आप अर्निंग कर पाएंगे। और नेक्स्ट चीज़ जो है वो एफिलिएट मार्केटिंग से लेकर है, क्योंकि shorts का रीच बहुत ज़्यादा है और अगर आप एफिलिएट लिंक्स अपने कमेंट्स में या फिर अपने, अ, डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं तो फिर उससे आपको अर्निंग हो सकती है। तो आप shorts बनाइए, shorts से चैनल ग्रो होता है, लेकिन shorts के Ad Revenue से अर्निंग बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला, ये बात आप मान कर चलिए। और अभी तो बहुत बुरा आरपीएम है और आगे आने वाले फ्यूचर में ये सही होगा या नहीं होगा इसका कुछ कह पाना मुश्किल है, क्योंकि shorts के साथ ऐसा हो रहा है कि इसमें म्यूज़िक वाला बात हो जा रहा है, म्यूज़िक लाइसेंसिंग का, तो जो भी shorts revenue बन रहा है उसमें से बहुत सारा पैसा म्यूज़िक लेबल्स को चला जा रहा है। और आप अपने shorts में म्यूज़िक यूज़ करें या ना करें वो सबके लिए बराबर है। जो क्रिएटर्स shorts पर म्यूज़िक नहीं यूज़ कर रहे उनके लिए एक नाइंसाफ़ी टाइप से कह सकते हैं आप। तो मेरा कुछ इस तरह का ओपिनियन है यूट्यूब shorts के इनकम को लेकर। अगर आपके चैनल पर भी shorts का रेवेन्यू आना शुरू हो चुका है तो आपको shorts के रेवेन्यू के बारे में क्या लगता है कमेंट्स में ज़रूर बताना। और अगर आप एक नए क्रिएटर हैं जिसने अभी तक shorts बनाना स्टार्ट नहीं किया है तो मैं प्लेलिस्ट दे दे रहा हूँ, इस प्लेलिस्ट से आपको shorts के बारे में सब कुछ समझ में आ जाएगा, तो आप पूरी प्लेलिस्ट देख लीजिए।